इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं best SBI credit card specially for the salary employees. जी हाँ, इस क्रेडिट कार्ड ने 2023 के अंदर धमाल मचाया था और 2024 के अंदर भी इस क्रेडिट कार्ड को आप अप्लाई कर सकते हो। तो SBI credit card के क्या प्रो है, क्या कौन से, क्यों आपके लिए बेस्ट है, ये सब कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले गाइस अगर मैं स्पेशली बात करूं कि भाई आपके पास एसबीआई का क्रेडिट कार्ड आखिर क्यों होना ही चाहिए। जी हाँ, तो अगर आपके पास में किसी और बैंक का भी क्रेडिट कार्ड है तो स्पेशली भाई एसबीआई के कार्ड को डेफिनेटली आपको कंसिडर करना चाहिए। इसके सिंपली छह रीजन है। पहला भाई सबसे बड़ा रीजन तो ये रहता है कि दिवाली का जब भी सेल आता है, चाहे अमेजन ले लो चाहे फ्लिपकार्ट ले लो, कोई सा भी ई कॉम पोर्टल ले लो, सबके ऊपर आपको एसबीआई कार्ड के साथ में डिस्काउंट तो देखने को मिलने ही वाला है। जी हाँ, तो 10% का जो आपको इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलता है हमेशा आपको एसबीआई के कार्ड के ऊपर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस इसकी सबसे अच्छी बात मुझे लगती है कि डेडिकेट सेपरेट मोबाइल ऐप है, वेब इंटरफेस भी डेडिकेट है, मतलब अलग से आपको पूरी ऐप दी जाती है अपने कार्ड को मैनेज करने के लिए। आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, मैं भी यहाँ पे वेब इंटरफेस और ऐप के थ्रू ही अपने सारे एसबीआई के कार्ड को मैनेज करता हूं और ये मुझे काफी ज्यादा यहाँ पे पसंद है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है, अगर आपके पास में अदर बैंक्स के क्रेडिट कार्ड है, अगर उसका कोई भी अमाउंट आउटस्टैंडिंग है तो उसको आप यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो एसबीआई के अंदर, वो भी एक लोअर इंटरेस्ट रेट के ऊपर। साथ में गाइस यहाँ पे आपको ये एन कैश फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है, जो कि नॉर्मली अदर बैंक से क्रेडिट कार्ड आपको प्रोवाइड नहीं करते। अगर आपको कैश चाहिए तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड के बेसिस पे ही एसबीआई आपको प्रोवाइड करता है। साथ में आप एटीएम से भी विड्रॉल कर सकते हो। प्लस यहाँ पे एक फ्लैक्सी पे करके फीचर है, अगर कोई भी ट्रांजैक्शन जो है 2500 से ज़्यादा अमाउंट का है तो उसको आप ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। और यहाँ पे एड ऑन कार्ड की भी फैसिलिटी दी जाती है, यानी आपका जो कार्ड है, मान लीजिए आपका अप्रूव हो चुका है, अब मान लीजिए मैं अपनी वाइफ को देना चाहता हूँ, अपने चिल्ड्रन को, अपने मम्मी पापा को देना चाहता हूँ एक, एक और कार्ड, तो मैं फ्री ऑफ द कॉस्ट एक एड ऑन कार्ड यहाँ पे बनवा सकता हूँ। उसके अंदर जो लिमिट रहेगी वो मेरी ही रहेगी, क्रेडिट कार्ड की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बिल का जो पेमेंट है, सब कुछ मेरा रहेगा, लेकिन आपका एक और एड ऑन कार्ड बन जाएगा फैमिली मेंबर के नाम पे। अब गाइस वैसे तो एसबीआई के यार बहुत सारे कार्ड है, लेकिन यहाँ पे सबसे फेवरेट और सबसे धमाकेदार जो कार्ड है वो है एसबीआई का सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड। ये बिगनर्स लेवल के ऊपर बहुत ही बढ़िया यहाँ पे क्रेडिट कार्ड है, specially for the salary employees. इस क्रेडिट कार्ड को मैं पिछले जो है ढाई साल से यूज कर रहा हूँ, आप मेरे स्क्रीन के सामने देख सकते हो, ये मेरे पास में एसबीआई का सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड है। इसके अंदर आपको गाइस लिमिट भी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर चाहे आपको ऑनलाइन स्पेंड करना हो, ऑफलाइन करना हो या एटीएम वगैरह से विड्रॉल करना हो। अब गाइस अगर इस कार्ड के अगर मैं ज्वाइनिंग और एनुअल फीस की बात करूं तो वैसे तो फीस है, लेकिन अल्टीमेटली अगर आप देखोगे तो ये जीरो फीस है। अगर मैं ज्वाइनिंग फीस की बात करूं तो फोर नाइनटी नाइन की फीस है, यानी पांच सौ रुपए, लेकिन उसी के अगेंस्ट में आपको अमेजन का पांच सौ रुपए का वाउचर मिल जाता है, जिसको आप अमेजन पर किसी भी प्रोडक्ट को मंगवा सकते हो, यानी आपकी अल्टीमेटली ज्वाइनिंग फीस यहाँ पे निल हो जाती है।
एनुअल फीस की बात करूँ तो ये भी रिवर्सल हो जाती है अगर आप पूरे साल भर के अंदर एक लाख रुपए स्पेंड करते हो, यानी कि अगर मैं मंथली बात करूं नौ से दस हजार रुपए अगर आप स्पेंड करते हो मंथली बेसिस पे तो आपकी ये वाली एनुअल फीस भी यहाँ पे रिवर्सल हो जाएगी। इस कार्ड के ऊपर गाइस अगर मैं रिवॉर्ड्स की बात करूं तो यहाँ पे एसबीआई क्लिक के ऊपर आपको टेन एक्स का यहाँ पे जो है रिवॉर्ड देखने को मिल जाता है इनकी कुछ पार्टनर्स वेबसाइट के थ्रू, जिसके अंदर अपोलो जहां से आप दवाई और मेडिसिन मंगवा सकते हो, ऑफलाइन भी जो आप इनके कई सारे स्टोर्स हैं वहां से आप दवाइयां परचेज कर सकते हो। स्विगी का मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, आप फूड वगैरह ऑर्डर कर सकते हो। Book my show, cinema hall की टिकट्स वगैरह बुक करनी है, कोई इवेंट्स की टिकट्स वगैरह हो गई। क्लियर ट्रिप जहां पे आप फ्लाइट्स की डोमेस्टिक इंटरनेशनल बुक कर सकते हो, होटल्स वगैरह बुक कर सकते हो। डोमिनोज हो गया, मिंत्रा जहां से आप फैशन वगैरह से रिलेटेड कपड़े वगैरह बहुत सारी चीजें आप मंगवा सकते हो। नेटमट्स हो गया वही दवाइयों के लिए, और यात्रा अगेन एक ट्रैवल कंपनी है। तो अगर इन वेबसाइट के ऊपर इन कार्ड को अगर आप यहाँ पे यूज करते हो तो आपको टेन एक्स रिवॉर्ड देखने को मिल जाते हैं और इस रिवॉर्ड की जो वैल्यू होती है वो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा होती है, यानी अगर आपने सौ रुपये स्पेंड किया है तो टू पॉइंट फाइव I N R की वैल्यू आपको बैक मिल जाती है, यानी जितना भी पैसा आप स्पेंड करोगे टू पॉइंट फाइव परसेंट का वैल्यू बैक आपको सिंपली तरीके से देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा इसी कार्ड को अगर आप कोई और अदर जो है ऑनलाइन वेबसाइट पे, अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, या कहीं पे भी अगर आप यूज करते हो तो वहां पे आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड्स पॉइंट देखने को मिल जाते हैं, यानी वन पॉइंट टू फाइव परसेंट की आपको वैल्यू देखने को मिल जाती है। जितना भी पैसा स्पेंड करोगे सीधा वन पॉइंट टू फाइव परसेंट वैल्यू आपको वापस मिल जाएगी। साथ में गाइस इन्होंने यहाँ पे ऑनलाइन स्पेंडिंग के ऊपर ना एक लिमिट लगा रखी है कैशबैक की, या कह सकते हो आप वैल्यू की, जो कि है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड I N R, जो कि काफी ज्यादा यार टेन थाउजेंड पॉइंट्स उसके लिए आपको अर्न करने पड़ते हैं। इसके अलावा अगर इस कार्ड को कहीं पे भी आप ऑफलाइन स्वाइप वगैरह करते हो, कहीं पे भी अगर आप मान लीजिए पीओएस मशीन के अंदर आप जो है यहाँ पे ट्रांजेक्शन वगैरह करते हो, या फिर कोई भी यूटिलिटी बिल हो गया, रेंट का पेमेंट हो गया, ऐसी कोई भी चीज़ें करते हो तो वहाँ पे भी आपको पॉइंट टू फाइव परसेंट की वैल्यू देखने को मिल जाएगी। अब गाइस मैं अगर मैं बात करूँ इसके अंदर एक माइलस्टोन रिवॉर्ड्स भी अगर आपको मिलता है यहाँ पे देखने को, अगर आप पूरे साल भर के अंदर एक लाख रुपए खर्च करते हैं तो साल के एंड में आपको क्लियर ट्रिप और यात्रा की तरफ से दो हजार रुपए का वाउचर देखने को मिलता है। और नेक्स्ट ईयर जैसे आप ये लिमिट जो है दो लाख के समथिंग क्रॉस करते हैं तो अगेन दो हजार रुपए का आपको वाउचर मिलता है और इस वाउचर को आप कोई भी डोमेस्टिक या इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए यूज में ले सकते हो। इसके अलावा इस कार्ड के थ्रू अगर आप पेट्रोल वगैरह भी यहाँ पे भरवाते हो तो एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको जो है हर ट्रांजेक्शन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अगर आप पाँच सौ से तीन हजार रुपए के बीच में ट्रांजेक्शन करते हो किसी भी पेट्रोल पंप के ऊपर, और यहाँ पे मैक्सिमम जो लिमिट है वो हंड्रेड रुपीज पर बिलिंग साइकिल है। अब गाइस बात करते हैं कि इन पॉइंट्स को आपको रिडीम कैसे करना है, जो भी आपको जो है वैल्यू बैक मिलता है। तो देखिए इन पॉइंट्स को आप अमेजन वाउचर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। एसबीआई की वेबसाइट और ऐप के अंदर ही आपको ये चीज देखने को मिल जाती है। अमेजन पे के अंदर आप 25 पॉइंट्स को जो है 500 के वाउचर में कन्वर्ट कर सकते हो और इस अमेजन वाउचर को आप अमेजन से किसी भी प्रोडक्ट को मंगवाकर आराम से यहाँ पे रिडीम कर सकते हो। तो देखिए गाइस अल्टीमेटली अगर मैं समराइज करना चाहूँ क्या इसके प्रो है क्या कॉन्स है SBI simply click card के, तो देखिए प्रो ये है कि आप कहीं पे भी ऑनलाइन शॉपिंग के लिए यहाँ पे यूज में कर सकते हो और दिवाली के ऊपर भी आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट सब जगह अच्छे खासे डिस्काउंट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। इवन जो ऑफलाइन स्टोर्स होते हैं वहां पे भी आपको एसबीआई के बहुत सारे ऑफर देखने को मिल जाते हैं।
इसके अलावा गाइस ये बेस्ट एंट्री लेवल कार्ड है एसबीआई के सेगमेंट के ऊपर, तो ये एक, एक बार जैसे आप ये कार्ड आपको मिल जाता है, आपको क्रेडिट लिमिट भी अच्छी खासी मिलती है और इसी के बिहाफ पे आप एसबीआई के दूसरे कार्ड्स वगैरह भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। कॉन्स की अगर मैं बात करूँ तो मुझे सिर्फ इसमें एक ही कॉन्स लगता है कि इसके अंदर कोई भी लाउंज, एयरपोर्ट जो लाउंजेस होते हैं उसका कोई भी यहाँ पे आपको एक्सेस नहीं दिया जाता। सो गाइस देर किस बात की, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ जहां से आप इस कार्ड को जो है एकदम बहुत ही स्मूथ तरीके से अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूंगा इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड या जनरली कोई भी क्रेडिट कार्ड हो गया, हमेशा आपको 30% यहाँ पे क्रेडिट लिमिट यूज में लेनी चाहिए, जिससे कि आपका सिबिल स्कोर यहाँ पे इंक्रीज होता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपकी जितनी भी लिमिट है एटीएम से ज्यादा विड्रॉल मत करिएगा, क्योंकि वहाँ पे कई सारे चार्जेस वगैरह भी लगते हैं। प्लस अगर आपको पॉइंट्स यहाँ पे ज़्यादा कमाने हैं, कैशबैक ज़्यादा कमाना है, तो एसबीआई के कार्ड को मोस्टली आपको ऑनलाइन यहाँ पे यूज़ में लेना चाहिए। साथ में आप एसबीआई के कार्ड्स की अच्छी बात ये होती है कि जो मंथली रिकरिंग पेमेंट साइट्स होती है, जैसे कि कोई भी स्ट्रीमिंग सर्विसेज हो गई, नेटफ्लिक्स हो गया, यूट्यूब प्रीमियम वगैरह हो गया, कहीं पे भी हो गया, तो वो सब भी आप एसबीआई की ऐप के अंदर ही मैनेज कर सकते हो। और गाइस यहाँ पे आपको हमेशा अपने जो बिल्स होते हैं उसको टाइम के ऊपर पेमेंट करना चाहिए, वरना क्रेडिट कार्ड के ऊपर काफी ज्यादा अच्छा खासा इंटरेस्ट रेट भी लगता है। तो गाइस देर किस बात के, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अभी जाकर अपने SBI simply click card को अप्लाई कीजिए। अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है या आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर यहाँ पे जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.